नमस्कार, मैं हूं गुंजन माहौर और आज लेकर आई हूं आपके लिए कुछ नए ब्यूटी टिप्स जिनको इस्तेमाल करके आप अपनी सुंदरता में चार चांद लगा सकते हैं। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। इससे पहले आपने कई ऐसे दावे करने वाली वीडियोस देखी होंगी, लेकिन आज के इस वीडियो में बताए गए सभी टिप्स को आप अपनी डेली लाइफ में रेगुलर अप्लाई करके देखें और उसके बाद आप खुद इसके इफेक्टिव रिजल्ट को देख पाएंगे। दोस्तों, आज के ज़माने में लड़कियां हों या फिर लड़के, सभी अपनी स्किन को लेकर काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव रहते हैं। और अगर हम टीनेजर्स की बात करें तो वो तो अपने लुक्स की वजह से कई बार डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि जब एक छोटे बच्चे का जन्म होता है उस वक्त उसकी स्किन कितनी सॉफ्ट और सुंदर होती है, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है और हम अपनी स्किन का ध्यान नहीं रख पाते हैं, उस वजह से हमारी स्किन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। आजकल मार्केट में कई ऐसे प्रोडक्ट्स आ चुके हैं जिनसे आप अपनी स्किन को निखार सकते हैं, पर वो केवल टेम्परेरी तौर पर आपकी स्किन को निखार सकते हैं। लेकिन अगर आप परमानेंट सुंदरता पाना चाहते हैं तो आपको कुछ नेचुरल चीज़ें यूज़ करनी चाहिए। वहीं जब बात चेहरे की खूबसूरती की हो तो शायद ही कोई व्यक्ति ऐसा हो जो कोई कमी छोड़ना चाहे। जिस तरह से चेहरे पर दाग धब्बे किसी को अच्छे नहीं लगते हैं, ठीक उसी तरह से होठों के कालेपन से भी लोग काफ़ी परेशान रहते हैं। हालांकि लिपस्टिक, बाम आदि की मदद से काले होठों को छुपा सकते हैं, पर नेचुरल तरीके से इसे ठीक करना आपके लिए बेस्ट होगा। पर काफ़ी सारे लोगों के मन में ये सवाल आता है कि आखिर काले होठ कैसे हो जाते हैं, इसका कारण क्या है। इसके कई सारे कारण हैं, जैसे कि सिगरेट का सेवन, सही पोषण ना ले पाना, शरीर में खून की कमी या फिर केमिकल प्रोडक्ट्स का ज़्यादा इस्तेमाल करना। इसके अलावा कई बार इन्वायरमेंट का असर भी आपके होठों पर देखने को मिलता है। तेज़ धूप से स्किन में मेलानिन सेल्स बढ़ जाती हैं, जिससे स्किन डार्क हो जाती है। होठों की देखभाल ना करना भी इनके काले होने का एक अहम कारण माना जाता है। वहीं डॉक्टरों का कहना है कि बार बार होठों पर जीभ फेरने से या होठों की त्वचा को छीलने से भी होठ काले हो सकते हैं। वजह कोई भी हो, इस परेशानी को घरेलू उपाय की मदद से ठीक किया जा सकता है। आइए जानते हैं कुछ आसान उपाय जिनका इस्तेमाल करके आप घर बैठे ही अपने होठों के कालेपन को दूर कर सकते हैं। आइए जानते हैं कुछ आसान उपायों के बारे में, जिसमें सबसे पहला नाम आता है मलाई और हल्दी का। इसे बनाने के लिए आपको बस थोड़े से दूध की मलाई लेनी है, फिर उसमें चुटकी भर हल्दी मिलाकर इसे होठों पर लगाकर 2 से 3 मिनट तक मालिश करें। उसके बाद 15-20 मिनट के बाद इसे गीले रुई से साफ कर लें। अगर आप रेगुलर इसका इस्तेमाल करेंगे तो कुछ ही दिनों में आपके होठों का कालापन दूर हो जाएगा।
और आपके होंठ दमक उठेंगे। इसके अलावा आप बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि काले होंठ होने की वजह कई बार मृत कोशिकाओं को भी माना जाता है। ऐसे में baking soda in dead cells को हटाकर होठों की त्वचा को अच्छे से साफ करने में काफ़ी मददगार साबित होता है। उसके अलावा आप खीरे का जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खीरा विटामिन ए और सी का अच्छा स्रोत है, इसीलिए इसका जूस आपके होठों का कालापन दूर करने के लिए भी फायदेमंद है। स्किन टाइटनिंग टॉनिक के रूप में खास पहचान रखने वाला खीरा होठों की त्वचा की कसावट को बरकरार रखने के साथ साथ होठों को भरपूर नमी भी देता है। साथ ही शहद और नींबू भी होठों के कालेपन को दूर करने में काफ़ी लाभकारी साबित होता है। आप एक चम्मच शहद में कुछ बूंद नींबू की मिलाएं, फिर उसे फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख दें। उसके बाद आप इसे अपने होठों पर लगाएं और करीब 1 घंटे के लिए लगाए रखें, फिर चेहरा साफ करें। ये उपाय आपको दिन में 2 बार अपनाना है। जहां नींबू होठों के कालेपन को हटाता है, वहीं शहद उन्हें नरम, मुलायम और आकर्षक बनाता है। इसके अलावा आप बादाम के तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, क्योंकि बादाम का तेल ना सिर्फ बालों और त्वचा के लिए अच्छा होता है, बल्कि इसको रोज़ाना रात को सोने से पहले होठों पर लगाने से होठों का कालापन भी दूर होता है। वहीं अगर आप अपने होठों को गुलाब की तरह मुलायम और गुलाबी करना चाहते हैं तो आप गुलाब की पंखुड़ियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको एक छोटी कटोरी में थोड़ा सा मक्खन निकालें और उसमें थोड़ा सा शहद मिलाएं। इसके ऊपर आप गुलाब की पंखुड़ियों को पीस कर डालें। इस मिश्रण को अच्छी तरह से मिलाकर होठों पर करीब 1 घंटे के लिए लगाकर रखें और फिर ठंडे पानी से साफ करें। इसके अलावा आप चुकंदर का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि प्राकृतिक रूप से लाल रंग के चुकंदर का इस्तेमाल होठों का कालापन दूर करने के लिए किया जा सकता है। इसमें बीटालेंस मौजूद होता है जो इस फल को प्राकृतिक लाल रंग देता है। दही की मदद से भी आप होठों का कालापन दूर कर सकते हैं। बस आपको एक पैक बनाना है जिसमें आप शहद और बेसन को भी अवश्य मिलाएं। इस पैक को आप पूरे चेहरे पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये शीघ्र ही होठों के रंग में निखार लाता है। नारियल तेल और चुकंदर का रस भी काफ़ी असरदार होता है। बस 1 चम्मच नारियल का तेल और 1 चम्मच चुकंदर के रस को मिलाकर रख लें। इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दीजिए। उसके बाद इसे अपने होठों पर 5 मिनट तक लगाकर रखें और जब तक हो सके इसे होठों पर लगे रहने दें। इसके लगातार उपयोग से होठों का रंग गुलाबी हो जाता है। वहीं आप शहद और सुहागा भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
बस थोड़ा सा शहद अपनी उंगली पर लेकर धीरे धीरे अपने होठों पर मलें या फिर शहद में थोड़ा सा सुहागा मिलाकर अपने होठों पर लगाएं। ऐसा एक दिन में 2 बार करें, फिर देखें आप इसका असर कैसे आपके होठों का रंग एकदम गुलाबी हो जाता है। इन home remedies से आपकी खूबसूरती पर दाग लगाने वाले होठों का कालापन दूर तो होगा, साथ ही आप गुलाबी होठों वाली स्माइल को हर जगह बिखेर सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आप इन्हें अपनी डेली लाइफ में अपनाएंगे और इनका रेगुलर इस्तेमाल करेंगे। चलिए मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही ऐसे ही और भी हेल्थ रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।